Money Haste दुनिया की सबसे पॉपलर वेब सीरीज में से एक है इस वेब सीरीज में एक फेमिस करेक्टर है जिसका नाम है प्रोफेसर और इस करेक्टर को लोगों ने खुब पसंद किया है तो चलिया जिस वीडियो में प्रोफेसर के कुछ परसनल सीक्रेट जान लेते हैं नमबर वन प्रोफेसर एक स्पैनिश एक्टर है जिनका रियल नेम अलवारो मोरते हैं जिनोंने इंजिनरिंग की पढ़ाई की है दूसरा वो सिर्फ मनीहेस्ट में ही प्रोफेसर नहीं है वो रियल लाइफ में भी प्रोफेसर है जिहाँ आप टिक सुन रहे है टेंपर युनिवरसिटी फिल्लैंड में स्टेज मैनेजमेंट की कलास लेते हैं तीसरा, मनी हेस्ट शुरू होने से पहले उन्हें कैंसर की बिमारी थी, वो पैर के ट्यूमर से पीडित थे, लेकिन इलाज के बाद वो पूरी तरह से स्वस्थ हो गए थे, आपको ये जानके कैसा लगा कोमेंट सेक्शन आज सोचल मीडिया पे भीड तो बहुत हैं, लेकिन आज, इंसान अंदर से उतना ही अकेला है, और उसी अकेलेपन की वज़े से कभी-कभी उसके दिमाग में सुसाइडल थौर्स आने लगते हैं, गाइस, 10 सितंबर, यानि आज, सुसाइड प्रिवेंशन डे हैं, तो चली जानते हैं कि सुसाइड के एक्चली लक्षन क्या हो अगर आपके दिमाग में भी ऐसे खयाल आते हैं, तो ऐसे लोगों को म्योजिक सुनना चाहिए, ऐसे लोगों को कभी भी अकेला नहीं छोड़ना चाहिए, ऐसे लोगों को अपने मन की बात लोगों के साथ शेयर करनी चाहिए, ऐसे लोगों को हेल्दी खाना चाहिए, अच चोटा सा एक्जम्पल सुनिए, बीजिंग ओलंपिक के दुरान ओपनिंग सेरमनी में एक 9 साल की लड़की ने पेट्रियोटिक गाना गाया था, बाद में पता लगा कि वो लड़की सिर्फ हो टिला रही थी, यानि कि लिप सिंग कर रही थी और गाना तो किसी और ही लड़क लड़की ने गाया था, जिस लड़की ने सच में गाना गाया था, उस 7 साल की लड़की को बैक स्टेज ही रखा गया था, और रीजन जानके आप लोग हैरान रह जाएंगे, उस लड़की को सिर्फ इसलिए बैक स्टेज रखके गाना गवाया गया था, क्योंकि वो लड़ फोलो करना चाहिए Number 1 Hungry dogs are never loyal इसका मतलब ये है कि ऐसे लोगों को अपना दोस्ट ना बनाये जो कि सिर्फ अपने मतलब के लिए आप से बात करते हो Number 2 Be like a mirror इसका मतलब ये है कि सब के साथ दयालू बनने की जरूरत नहीं है अच्छो के साथ अच्छा बने और बुरों के साथ बुरा क्योंकि अटेंशन सेकिंड्स में चली जाती है लेकिन रिस्पेक्ट लंबे समय तक रहती है क्योंकि यह ऐसे लोग होते हैं जो कि पैरासाइट के जैसे होते हैं जो की आपकी positive energy को आपसे juice लेते हैं तो ऐसे लोगों से हमेशा दूर रहें आपको यह life lessons कैसे लगे comment section में ज़रूर लिखेगा इंसान ने आज तक इतना गहरा गड़ा खोदा होगा क्या आप जानते हैं? नहीं अपनी लिए नहीं धर्ती के नीचे की बात कर रहा हूँ चलि आज ये भी जान लेते हैं इंसान द्वारा आज तक खोदे गए सबसे गहरे गड़े का नाम है कोला सूपर डिब बोर होल जिसे 1965 में रशिया द्वारा खोदा गया था क्योंकि वो धर्ती में छिपे हुए रहस्यों को जानना चाहते थे इसकी गहराई 12 किलोमेटर है लेकिन इससे जादा वो खोदी नहीं पाए क्योंकि हर 32 मेटर की गहराई में एक डिग्री सेल्सियस टेंपरेचर बढ़ जाता है और 12 किलोमेटर तक जाते जाते टेंपरेचर इतना जादा बढ़ गया था कि मशीनों ने काम ही करना बंद कर दिया था इससे भी रहस्यों में बात ये है कि 1995 में रशिया ने इस होल को पूरी तरीके से सील कर दिया था और अब वहाँ पर कोई भी नहीं जा सकता इसके बारे में आपका क्या खयाल है कुमेंट सेक्शन में जरूर लिखेगा और ऐसे अमेजिंग वीडियो के लिए शेर सब्सक्राइब एं लाइक मिलते एकली वीडियो में